उत्तरप्रदेश सरकार ने तक्नीकी सिक्षा को नया आयाम देने के लिए अलिएक महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। सायुक्त प्रवेश परिक्षया परिशद उत्तरप्रदेश लखनों के द्वारा ओर्लाइन प्रवेश परिक्षया के माध्यम से चायनित अब ध्यारतियों को विभिन तक्नीकी पाथ्ष करमों में प्रवेश प्रदान किये जाते हैं जैसे इंजीनियरिंग, फार्मेसी, फै प्रवेश परिक्षया की प्रवेश परिक्षया की प्रवेश्टी करते हुए दिनांक 8 जनवरी दोहजार चौबिस से 29 फरवरी दोहजार चौबिस तक कर सकते हैं परिक्षया 16 मार्श दोहजार चौबिस से 22 मार्श दोहजार चौबिस के मध्य आयो जित की जाएगी प्रवेश परिक्षया की आवेदन शुल्क इस प्रकार हैं सामान्य पिछडा वर्ग 300 रुपे अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती 200 रुपे उत्तर प्रदेश सरकार के प्रावधिक सिच्छा विभाग के अंतरगत आनेवाली सरकारी अनुदानेत और निजी छेत्र के पॉलिटेक्निक को में प्रवेश हेतू सेयुक्त प्रवेश परिक्षा परिशत द्वारा पॉलिटेक्निक प्रवेश परिक्षाएं आयोजित की जा रही हैं मेरा सभी से बिनम्न नुरोध है कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में इस प्रवेश परिक्षा में प्रतिभाग करें कुल मुला करके उत्रप्रदेश में टोटल त्री लैक ज्यादा सीट अविलेबल है। आप जायनी इंदन्स इग्जामिनेशन उत्रप्रदेश का दुबारा आयोजन हो रहे। प्रवेस परिक्षा का आप ओनलाइन एक्जाम पे आप प्रदिबार करें। चैनित अभ्यार्थी प्रवेश पाकर अपना भाविश्य सार्थक बना सकते हैं। अगर आप 12 स्टैंडर्ड पास स्टूडेंट हैं तो आप लोग लेटरल एंट्री के थ्रू इसमें पास कर सकते हैं। आपको ये बैनेफिट मिलता है कि आप लोगों को फिर्श को रीयर के बजाए आप लोगों को त्वी एर्स क कम्लीट कर सकते हैं। और रेटर एंट्री के थ्रू आप धर रिर्क्ली सेकेंड येर में एंडमिश्य सकते हैं। और सेकेंड बैनेफिट इस कोर्स का ये है कि आप डिपलोमा करने के बाद जब आप नेक्स किसी हाय स्टडीज में जाएंगे तो आप वहां पर भी फोर येर्स के बजाए आप जरेक्ली लेटरल एंट्री के थूरू सेकेंडर में अडमीशन ले सकते हैं मैं एक मध्यम आईवर्ग का विद्धार थी हूँ लेकिन इस संस्था में स्कॉलर्शिप की सुविधा है जिससे किसी भी मध्यम आईवर्ग के छात्र के लिए टेक्निकल फिल्ड में करियर बनाने के लिए एक सबसे सस्ता और सबसे अच्छा एजुकेशन प्रोइड करता है इस कॉलेज में अच्छी पढ़ाई के सासाथ चात्राओं के रहने के लिए हॉस्टल की अच्छी सुविधा भी उपलब्ध है जहां पर चात्राओं को कम पैसों में रहने के सासाथ अच्छा खाना भी मिलता है अभी हम लोग रिसेंटली केंपस सेलेक्शन के थोरो सेलेक्टेड हुए है योको हमा कमपनी में और जो हमारी सीनियर्स थे वो भी बहुत ही रेपोर्टेट कमपनी में सेलेक्ट हुए है और उनका सैलरी पैकेज भी काफी अच्छा है जिन छात्रों में उद्यमिता की रुचि हो वे अपना स्वयम का व्यवसाई या स्टार्ट अप भी शुरू कर सकते हैं जिसके लिए साशन विभिन योजनाओं के माध्यम से अनिक सुविधाय प्रदान करती है प्रदीश के 75 जनपदों के सभी राजकिये पलोटेकनिक संस्थानों में अभ्यारतियों की सहाय ताहेतु हेल्प लाइन भी शुरू की गई है अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्ग कर सकते हैं हमारा संपर्ग सुत्र है 0522 2630106 एवं 2630667 साथ ही आप हमें इमेल भी कर सकते हैं हमारी इमेल आइडी है jeecup help at the read gmail.com